हाथी आए भाई, हाथी आए, आगे बढ़ाना भाई।
सोचिए, सुहाना मौसम हो और आप घूमने निकले हैं, लेकिन तभी अचानक जंगली हाथी आ धमके और सारा प्लान चौपट हो जाए। कुछ ऐसा ही हुआ चिंगरा पगार झरना घूमने जाने वाले पर्यटकों के साथ, जहां 90 किलोमीटर दूर से झरना देखने पहुंचे पर्यटकों को मजबूरन लौटना पड़ा। दरअसल बारिश के बाद चिंगरा पगार झरने की खूबसूरती में चार चांद लग गए हैं। झरने का लुत्फ उठाने रायपुर, धमतरी, महासमुंद और बलौदाबाजार से हजारों लोग लगातार पहुंच रहे हैं, लेकिन हाल ही में झरने के पास जंगली हाथी आ धमके, जिसने पर्यटकों का प्लान खराब कर दिया और उन्हें झरना देखे बिना ही लौटना पड़ा। दूसरी तरफ हाथियों की पहुंचने की सूचना मिलते ही प्रशासन भी अलर्ट हो गया। रास्ते बंद कर दिए गए। पर्यटकों को 3 किलोमीटर पहले से ही वापस भेज दिया गया। पल पल में अनाउंस किया गया कि हाथियों के कारण चिंगरा पगार झरना बंद कर दिया गया है।
चिंगरा पगार पर्यटकों के लिए हाथी के विचरण की वजह से बंद रखा गया है। क्या है, अचानक विचरण हो जाए तो पूरी पर्यटकों को भीड़ रहती है, जिसे तुरंत निकाला जाना संभव नहीं हो पाएगा। अपने धमतरी जिले से दो दंतेल हाथी पैरी नदी क्रॉस करके गरियाबंद जिले में, जो बिल्कुल चिंगरा पगार बारूका के आसपास विचरण कर रहा है। इस वजह से प्रशासन एवं वन विभाग की पूरी टीम वहां पे उनकी सुरक्षा, जो पर्यटकों की सुरक्षा के लिए लगी हुई है और उनकी सुरक्षा के लिए पूरा उपाय किया जा रहा है। पूरे क्षेत्रों पे अपना मुनादी अलर्ट कर रहे हैं, गजराज वाहन भी चल रही है ताकि पर्यटकों को किसी प्रकार की दिक्कत ना हो।
प्रशासन की ओर से बताया गया कि 2 दंतैल हाथी चिंगरा पगार और गजपल्ला वाटरफॉल के पास मौजूद हैं। पर्यटकों को खतरा हो सकता है, जिसे देखते हुए वन विभाग और पुलिस की टीम ने पर्यटन स्थलों पर जाने की रोक लगा दी है। वन विभाग के अधिकारियों का कहना है कि हाथियों के पसंदीदा चारे वाली घास इन झरनों के आसपास बड़ी तादाद में मौजूद है, जिसके चलते यह संभावना बनी हुई है कि हाथी कुछ और दिन इन झरनों के आसपास ही रहेंगे। अधिकारियों के मुताबिक हाथियों के चलते पर्यटन स्थल एक दिन बाद खोल दिए गए, लेकिन वन विभाग की तरफ से पर्यटकों को हाथियों से दूर रखने की पूरी कोशिश की जा रही है। रायपुर से महेंद्र नामदेव की रिपोर्ट, chhattisgarh tak.